नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क देख रहे हैं, मैं आपके साथ प्रणव तिवारी। प्रभासाक्षी न्यूज़ नेटवर्क की टीम की तरफ से पूरे प्रदेशवासियों को, देशवासियों को शब-ए-बरात और होली की मुबारकबाद। हम गोरखपुर में मौजूद हैं और जिस गंगा जमुनी तहजीब की बात हम करते थे, Hindu Muslim एकता की बात करते थे, कहीं ना कहीं ईश्वर और अल्लाह की देन है कि हम सभी उस जगह पे हैं जहां पे एक ऐसा दिन आता है जहां पे हम इन दोनों त्योहारों को एक साथ मनाते हैं। इस त्यौहार का क्या है मकसद और किस तरीके से अमन चैन शांति के लिए हम अपील कर सकते हैं, लोगों में आपसी सौहार्द बना रहे इसकी अपील कर सकते हैं, इन्हीं सब विषयों को लेकर आज हम मौजूद हैं। बड़े ही वरिष्ठ मुस्लिम धर्मगुरु हैं, आपका नाम कारी जमील साहब मिसबाही है। सर, क्या कहना चाहते हैं, Hindu Muslim जो एकता है, कहीं ना कहीं हम उस जगह पे है कि हम प्रभावित हो रहे हैं और ऐसा हमारे पास समय आ रहा है, ऐसे हमारे साथ दिन आ रहा है जहां पे ये दोनों त्यौहार एक साथ मनाए जा रहे हैं, तो आप क्या अपील करना चाहते हैं गोरखपुर वासियों से?
देखिए, सबसे पहले तो हम दिवाली पे ये होली और जो शब-ए-बरात है, सबसे पहले तो इसकी हम आप सभी देशवासियों को मुबारकबाद देना चाहते हैं कि आप सभी को होली मुबारक हो और शब-ए-बरात मुबारक हो।
जी। जी।
और ख़ास तौर से मैंने पहले भी अभी पेपर में भी बयान दिया है कि इस दोनों त्यौहार चूँकि एक साथ पड़े और इससे पहले भी होता रहा है, तो हम सभी लोग यहाँ पे मिल मिला करके त्यौहार मनाते हैं।
जी जी।
हमारे वहाँ सभी हिंदू भाई सेवैयाँ खाने आते हैं ईद में, और बकरीद में भी त्यौहार मनाने सभी लोग आते हैं, सेवैयाँ खाने आते हैं, और हम भी उनके वहाँ जाते हैं तो गुजिया खाने जाते हैं, और हर तरह से हम लोग जो है एक दूसरे में मिल, या शादी ब्याह हर जगह मिल मिला कर हैं।
जी। जी।
तो हम हमेशा यही पैगाम देते रहे हैं और अभी हम पेपर में भी यही पैगाम दिए हैं कि ये जो हमारा त्यौहार है ये मोहब्बत का त्यौहार है।
जी।
इसमें आप आपस में मोहब्बत दिखाइए, एक दूसरे की भाईचारगी, भाईचारगी को बढ़ावा दीजिए। और बढ़ावा तभी होगा जब आप हमसे अगर कोई गलती होती है तो सामने वाला उसको बर्दाश्त कर ले, ठीक है।
जी।
तो हमने जो कहा कि ये शब-ए-बरात के मौके पे कुछ लड़के हमारे तो थोड़ा रात में गाड़ियों वगैरह बहुत फर्राटेदार लेकर के चलते हैं, तो हम उनसे अपील किए हैं पेपर के ज़रिए से और आपके ज़रिए से भी कहते हैं जहाँ तक हमारी बात पहुँचती है कि ये इबादत की रात है, इसमें जितनी भी इबादत की जाए ये अल्लाह के नज़दीक होने का एक ज़रिया है, अपने गुनाहों को बख्शवाने का ज़रिया है, अपने मुर्दों को जो हमसे दुनिया से जा चुके हैं, अपने घर के जो लोग जा चुके हैं, जो भी लोग जिस दुनिया से पर्दा कर चुके हैं, तो इनको उनको रूहों को सवाब पहुंचाने के लिए ये रात है और इबादत की रात है।
जी। जी।
तो इसमें ज़्यादा से ज़्यादा वक्त जो है मस्जिदों में दिया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा वक्त अपने घरों में दिया जाए, कब्रिस्तानों में जा कर के वक्त दिया जाए, ना कि रोड पे जो है गाड़ी बहुत स्पीड में चलाया जाए जिसकी वजह से कि, किसी दूसरे सफ़र करने वाले को नुकसान पहुँचे या हू हल्ला हो या किसी तरह की बदतमी बद-एतमादी पैदा हो, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। और जैसे होली भी है तो अगर मान लीजिए कोई होली में कोई मुस्लिम भाई हमारा निकलता है तो हिंदू भाई को भी थोड़ा एहतियात करना चाहिए कि उसके ऊपर रंग ना फेंकें, ठीक है। और इसी तरह से अगर कोई मुस्लिम भाई है और निकल गया और बाई चांस खुदा न खास्ते उसके ऊपर किसी ने रंग फेंक ही दिया, तो रंग पड़ जाने से तो उसके जिस्म का हिस्सा नहीं कट जाता है, ठीक है, या उसके कपड़े नहीं जल जाएंगे, कपड़े नहीं फट जाएंगे, उसको मोहब्बत से उसको अवॉइड कर देना चाहिए, ठीक है।
जी।
और अपने चूँकि त्यौहार है, त्यौहार में हो जाता है ऐसा, कोई भी अचानक फेंक सकता है, तो उसके लिए लड़ना झगड़ना नहीं है, उसको प्यार से मोहब्बत से उसको आपस में सिलट लेना चाहिए मामला, अपने घरों को चले आना चाहिए। मोहब्बत, ये मोहब्बत भाईचारगी का त्यौहार है और इसमें इसको जितना भी बढ़ावा दिया जाए, और ये हमारे हिंदुस्तान की तहजीब रही है हमेशा कि हम हर त्यौहार को मिलजुल करके मनाए हैं, तो ये तो बड़ी अच्छी बात है कि दोनों त्यौहार एक साथ पड़े हैं, कि हमारे हिंदू भाई भी खुशी से मनाए, मुस्लिम भाई भी खुशी से मनाए, तो इसमें बुराई क्या है, बहुत अच्छी चीज़ है ये तो, और होना चाहिए, हम सब मिलजुल करके रहे हैं और आगे भी रहेंगे, इसमें कोई शक नहीं है।
जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल।
और हमारे इस Hindu Muslim की एकता को कोई तोड़ नहीं सकता, ये तो मैं एतमाद के साथ कह सकता हूँ।
जी।
और बड़ी बड़ी आफतें मुसीबतें और बड़े बड़े लोग आए हैं इसको तोड़ने के लिए, मगर उनकी सारी कोशिशें नाकाम रही हैं, ठीक है। और ये हमारी Hindu Muslim एकता, हम लोगों का आपस में भाईचारा ये बना रहेगा। और मैं अल्लाह से भी दुआ करूँगा कि इसमें हम ये जो त्यौहार है हम लोगों का आपस में मिल मिला करके रहें और ये हम लोगों की एकता कायम रहे।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैं हमेशा अल्लाह से यही दुआ करता हूँ कि हमेशा एकता कायम रहे और ये हमारे हिंदुस्तान की तहजीब है।
बिल्कुल। चूँकि आपने आफत की बात कही तो मुझे वो कोरोना भी याद आ जाता है कि जब उसका दंश पूरा भारतवर्ष झेल रहा था और हम सभी Hindu Muslim भाई एक साथ जुट हो के और उससे मुकाबला कर रहे थे और कहीं ना कहीं हमारे त्यौहार भी प्रभावित हुए थे। हालांकि इस बार देखा जाए तो वो लहर नहीं है कोरोना में, हम लोग कहीं ना कहीं वैक्सीनेशन, जिस तरह से भारत ने रिकॉर्ड वैक्सीनेशन किया है वो हमारा कहीं जरिया बना है और हम अपना त्यौहार भली भांति मना पा रहे हैं। तो सर, इस कोरोना के बाद से जो ये नई जर्नी स्टार्ट होने जा रही है त्योहारों की, उस पर क्या कहना चाहते हैं आप?
देखिए, सभी लोग फ़िलहाल अभी आगे बढ़ रहे हैं धीरे धीरे। अभी तो सभी लोग परेशान थे, ठीक है, तो अब धीरे धीरे जब लोग काम वगैरह कर रहे हैं तो अब उसी हिसाब से त्यौहार में पहले की तरह उतनी खुशी और वो मज़ा तो नहीं है, क्योंकि हर आदमी परेशान है, लेकिन त्यौहार तो त्यौहार होता है, तो चाहे वो किसी का भी त्यौहार हो, तो त्यौहार को अपने हिसाब से जिसके पास जो ईश्वर ने दिया है, अल्लाह ने दिया है, वो अपने हिसाब से उसको मना रहा है, अपने हिसाब से अपनी खुशियाँ को मैनेज कर रहा है अपने परिवार में।
जी। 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 जी।
तो यही चीज़ें हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। कुछ और पैगाम, कोई संदेश, खास संदेश आपका, आप चूंकि वरिष्ठ धर्मगुरु हैं, कुछ स्पेशल संदेश हमारे गोरखपुर प्रदेशवासियों को।
प्रदेशवासियों के लिए और सबके लिए मेरा यही है कि आप सभी लोग मिलजुल करके आपस में मोहब्बत और भाईचारगी को बनाए रखें, और ये हमारी अगर भाईचारगी बनी रहेगी तो हम तमाम तरह के खुराफात से बचे रहेंगे। और ये जो अभी जो थोड़ा बहुत उथल पुथल है, चूँकि अभी इलेक्शन हुआ है, ठीक है, तो इलेक्शन अपनी जगह पे है, नेतागिरी अपनी जगह पे है और इंसानियत अपनी जगह पे है।
जी जी जी। जी। बिल्कुल।
तो हम लोग हर हम लोगों को आपस में इंसानियत और आपस में भाईचारगी को बढ़ावा देना चाहिए, ताकि हमेशा अपने ही लोग एक दूसरे के काम आते हैं, कोई गैर नहीं आएगा, कोई दूर से नहीं आएगा। तो जो जो जहाँ पे है वहाँ पे अपने पड़ोसी का ध्यान रखे, अपने लोगों का ध्यान रखे, वहाँ Hindu Muslim ना देखे। बस मेरे कहने का मकसद है कि वो Hindu Muslim ना देखे, वो आपस में अपने मोहब्बत और भाईचारगी को बढ़ावा दे।
जी।
हमसे बात करने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, खुदा हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।
हमारे साथ मिन्नत साहब हैं। पहले तो आपको शब-ए-बरात और हिंदुओं के त्यौहार होली की शुभकामनाएं। और ये बड़ा इस बार का ऐतिहासिक दिन भी है, चूँकि हमने कोरोना महामारी का भी दंश देखा है और हर त्यौहार प्रभावित हुआ था, लेकिन कहीं ना कहीं Hindu Muslim जो एकता है वो इस बार दिखाई दे रही है और दोनों जो त्यौहार हैं, पवित्र त्यौहार हैं, एक साथ पड़ रहे हैं। आप किस तरीके से जनता को अपना आशीर्वाद देना चाहते हैं और क्या कहना चाहते हैं?
सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपका और आपको भी मुबारकबाद। मैं हिंदू या मुसलमान होने की बात बिल्कुल नहीं करूंगा, मैं मैं भारतीय हूं और मुझे इस पर फ़ख्र है कि मैं उस भारत देश का नागरिक हूं जहां पर सभी धर्मों का त्यौहार सभी लोग एक साथ मनाते हैं।
जी जी
दो बातें आपने कही हैं। पहला ये कि एक शब-ए-बरात है जिसका त्यौहार कल यानी अट्ठारह तारीख को है, उन्नीस तारीख को होली है। देखिए, मैं आपको बताऊँ कि शब-ए-बरात जो होता है वो हमारे अपने जो पूर्वज हैं जो इस दुनिया से चले गए हैं उनको याद करने का एक दिन होता है। और दूसरी, आप इबादत के माध्यम से, प्रार्थना के माध्यम से ईश्वर से करीब होते हैं और उनके लिए प्रार्थना करते हैं कि वो जहाँ भी हैं ईश्वर उनके साथ इस तरह के व्यवहार करे, क्योंकि इंसान जो इस दुनिया में करता है उसका फल वहाँ मिलता है, रिजल्ट वहाँ मिलता है। तो उससे पहले जहाँ पर वो लोग आराम कर रहे हैं तो उनके लिए हम प्रार्थना करते हैं, उनके हक में जो डोनेशन कर सकते हैं, जो चीज़ें दान पुण्य कर सकते हैं वो करते हैं। तो ये तो रहा। दूसरी बात आपने अभी कहा कि रंगों का उत्सव जिसको कहा जाता है होली है, तो यकीनन ये हमारे लिए खुशी की बात है।
जी।
मैं आपको बताऊँ कि एक सूफ़ी संत है देवा शरीफ में, तो वहाँ पर भी रंगों की होली खेली जाती है बाकायदा तौर पे, बाकायदा फूलों की होली खेली जाती है। तो देखिए, दरगाहों से जो है ये पैगाम दिया जा रहा है कि दरगाह के जो हमारे बुज़ुर्ग हैं, सूफ़ी संत हैं, वो होली का त्यौहार खुद सेलिब्रेट कराया करते थे, अपने मौजूद हुआ करते थे। तो यही तो हमारे भारत देश की संस्कृति है, हिस्सा है। आप खुद बताइए कि जब माननीय मुख्यमंत्री जी, जो वर्तमान समय में हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ जी महाराज, जब गोरखपुर में जाते हैं तो उनका चाहे वो रामायण, जब वो जो है दशहरे में रावण का दहन करना होता है तो बाकायदा मुस्लिम समुदाय के लोग उनका स्वागत और अभिनंदन करते हैं। वो होली के उत्सव में निकलते हैं तो मुसलमान अपने घरों से वर्षा करता है, फूलों की वर्षा करता है। यही तो सर आपसी इत्तेहाद है, हम सब तो मिलकर मना रहे हैं। मुझे आप बता दीजिए कि क्या कोई भी ऐसा व्यक्ति है जो ये कह दे कि मैं होली में किसी हिंदू के घर नहीं जाता हूँ या ईद व बकरीद में मुसलमानों के घर वो नहीं आते हैं। तो यही हमारा भाईचारा है, आपसी इत्तेहाद है। और इससे पहले भी गोरखपुर शहर चूँकि इस चीज़ के लिए मशहूर है कि यहाँ आपसी इत्तेहाद, भाईचारा, अमन अमान एक साथ रहा है और रहता आया है। तो मैं ये उम्मीद करता हूँ और गोरखपुर की समस्त जनता से हाथ जोड़ करके आग्रह करता हूँ कि सर इस एकता और अखंडता को तोड़ने वाले लोगों को नज़रअंदाज कीजिए। हम सब भाई हैं, हम सबको एक साथ रहना है। और देखिए, जो स्थिति उत्पन्न हुई थी वो चुनाव उनाव की वजह से हुई थी, तो चुनाव आते हैं और जाते रहते हैं, हमको उसके बारे में नहीं सोचना है। हम सब एक दूसरे के भाई हैं, एक दूसरे के सुख और दुख में साथी हैं। अब देखिए, मेरे घर के बगल में अगर मेरा कोई हिंदू भाई है या आपके घर के बगल में कोई मुसलमान भाई है, तो कोई आपको ज़रूरत पड़ेगी तो यही हिंदू और मुसलमान पहले आएगा, ना कि कोई आसमान से आएगा। तो हमको इसका ख्याल रखना होगा। और मैं फिर से एक बार रंगों के उस उत्सव वाले त्यौहार को बाबा गुरु गोरक्षनाथ, बाबा रोशन अली शाह, महात्मा बुद्ध और कबीरदास की इस धरती से मुबारकबाद पेश करता हूँ। आप सभी को बधाई देता हूँ और ईश्वर से यही कामना करता हूँ कि कोरोना काल के बाद बहुत दिनों के बाद खुशियाँ घर आई हैं, तो सबके चेहरों पर रौनक हो, हंसी हो, मुस्कुराहट हो।
एक बात और भी कहूँगा कि देखिए, कुछ ऐसे रंग होते हैं जो हमारे बदन को नुकसान करते हैं, जो हो सकता हो स्किन को परेशान करते हैं, तो ऐसे रंगों का उपयोग ना किया जाए जिससे कि हो सकता हो कि आपकी जो शारीरिक त्वचा है, जो ईश्वर ने आपको स्वरूप दिया है, उसमें नुकसान हो। इसका ख्याल करते हुए यकीनन आप खुशियाँ मनाएं। हमको भी आप जो है गुजिया खिलाएं, हम भी आपको हलवा खिलाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
हमारे साथ Shakir Salmani साहब हैं, आप अध्यक्ष हैं Hindu Muslim एकता कमेटी के। सर, होली और शब-ए-बरात एक दिन पड़ता है, Hindu Muslim एकता की आप बात करते हैं, आप बाकायदा उस कमेटी के अध्यक्ष भी हैं, किस तरीके से इस पर्व को आप देख रहे हैं और क्या संदेश देना चाहते हैं तमाम प्रदेशवासियों को, देशवासियों को, गोरखपुर वासियों को?
मैं बस Hindu Muslim एकता कमेटी गोरखपुर के तरफ से इतना कहना चाहता हूं कि भारतवर्ष के अंदर जो भी त्यौहार पड़ते हैं वो हमारे भारतीय संस्कृति, जम्बूद्वीपे भरत खंडे भारतवर्ष आर्यवर्ते की एक संस्कृति है और हम इस भारत में रहते हैं तो भारतीय हैं। लिहाजा शब-ए-बरात का जो त्यौहार है, हम मुसलमानों से गुजारिश करेंगे कि अपने अपने बाप दादा की कब्रों पर जाते हैं कब्रिस्तान, उनके लिए दुआएं बख्शिश मगफिरत करते हैं, तो वो जाकर करें, कुरान की तिलावत मस्जिदों में करें, घरों में इबादत करें, मगर बाइक स्टंट रोडों पर तीन तीन चार चार बच्चे एक गाड़ी पर बैठकर बाइक स्टंट ना करें रोडों पर। एक ऐसा संदेश दें पूरे भारत के अंदर कि शब-ए-बरात के मौके पर हम मुसलमान अल्लाह से दुआ करें कि मुल्क हिंदुस्तान में शांति, अमन, भाईचारा कायम रहे। और हिंदू भाइयों से कि आपका होली का त्यौहार है, भक्त प्रहलाद ने जिस तरह से विष्णु विष्णु के जो भक्त थे, भक्त प्रहलाद, और उनके पिताजी का नाम हिरण्यकश्यप है, जब इन लोगों में विवाद हुआ तो यही भक्त प्रहलाद है जिनको होलिका उनकी बुआ ने लेकर गोद में बैठ गई और वो उसी में जल गई। होलिका उसी लिए दहन किया जाता है। और आखिर नरसिंह जी को आना पड़ा खंबा के अंदर से चीर कर, और जब वो आए नरसिंह तो उन्होंने हिरण्यकश्यप का वध किया। तो होलिका बुराई पर अच्छाई की विजय का प्रतीक है। तो प्रत्येक हिंदू सनातन धर्मियों से कहूंगा कि होली के मौके पर अपने अगल बगल के मुसलमान भाइयों से गले मिलें, उनको मुबारकबाद दें, और मुसलमान भी उन्हें गले मिलें, मुबारकबाद दें। हिंदुस्तान की मिली जुली संस्कृति को हम आगे बढ़ाएं। जय हिंद, जय भारत।
हमारे साथ थे वरिष्ठ मुस्लिम धर्मगुरु और बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने अपना एक पैगाम दिया, संदेश दिया तमाम गोरखपुर वासियों को, प्रदेशवासियों को, देशवासियों को कि जो हमारी Hindu Muslim एकता है वह किसी के वजह से वो जो रिश्ते में दरार आती है वो नहीं आएगी और Hindu Muslim की जो एकता है, जो जग जाहिर है, वो हमेशा बरकरार रहेगी। उन्होंने कोरोना का भी जिक्र किया कि किस तरीके से पूरा भारतवर्ष उसका दंश झेला था, लेकिन कहीं ना कहीं हम विजय प्राप्त किए हैं उस दंश पे और लोगों के बीच में उपस्थित होकर भाईचारे को बढ़ा रहे हैं। हमारी तरफ से भी आपको होली की और शब-ए-बरात की शुभकामनाएं। देखते रहिए प्रभासाक्षी, गोरखपुर से प्रणव तिवारी, प्रभासाक्षी न्यूज़ नेटवर्क।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।